नमस्कार, आप मेरे YouTube channel ACHARYA YOGENDRA SHARMA को देख रहे हैं। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं शरद पूर्णिमा जो आने वाली है 19 तारीख को। उसके लिए आपकी जन्म कुंडली में अगर चंद्रमा खराब है, आप श्वास के रोगों से ग्रसित हैं, दमा आदि के रोगी हैं आप, तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, शरद पूर्णिमा के दिन सायकालीन खीर बना करके चांदी के पात्र में आप उसको भरकर छत पर चंद्रमा की रोशनी में रखिए और चंद्रमा की पूर्ण रोशनी होने पर उस पर अमृत बरसेगा। उस अमृत को आप ग्रहण करिए रात्रि में, मध्य रात्रि के पश्चात, तो आप श्वास के रोगों से मुक्ति पा लेंगे और आपके स्वास्थ्य में बहुत ही लाभ होगा। अगर आपका चंद्रमा खराब है तो आप रात्रि में अपने ऊपर चावल उतार कर रखिए। प्रातःकाल अगले दिन आप किसी भी सफाई कर्मचारी को वो चावल दान दे सकते हैं या किसी गरीब गरीब व्यक्ति को भी आप चावल दान दे सकते हैं। उन चावल के दान से आपके स्वास्थ्य में काफ़ी सुधार रहेगा और स्वास्थ्य बहुत ही उत्तम हो जाएगा आपका, क्योंकि शरद पूर्णिमा के दिन अमृत की वर्षा होती है और चंद्रमा में वो बल मिलता है जिससे अमृत की वर्षा हो सके। इसी दिन इसलिए इसका पुराणों में, शास्त्रों में महत्व है कि शरद पूर्णिमा के दिन बनाई गई खीर अमृत के समान हो जाती है, अमृत रूपी हो जाती है। जो चांदी के पात्र में भर कर रखी जाए उसमें चंद्रमा का अमृत आ जाता है चंद्रमा की रोशनी में रखने से। तो मित्रों, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, इस दिन ये उपाय ज़रूर करें ताकि आपके स्वास्थ्य में उत्तरोत्तर वृद्धि हो, स्वास्थ्य अच्छा रहे आपका। हमारी यही कामना है, क्योंकि एस्ट्रो ज्ञान के माध्यम से मैं आचार्य योगेंद्र शर्मा आपको एक जानकारी दे रहा हूं कि इससे स्वास्थ्य में आपको लाभ होगा, क्योंकि पुनः वह एक वर्ष पश्चात ही शरद पूर्णिमा आएगी और यह बहुत ही उत्तम समय है इस उपाय को करने के लिए। आप इस उपाय को ज़रूर करें और इसका लाभ लें।